हे फ्रेंड्स, देखिए आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं अडानी और Hindenburg के बीच जो केस चल रहा है, जो लड़ाई इनकी चल रही है उसके बारे में, और क्या इफेक्ट इसका होने वाला है इन फ्यूचर। और देखिए इसमें जो है अब सीएलएसए ने भी अपनी रिपोर्ट सौंपी है, ये भी कूद चुका है अब। तो अब जाके क्या रिपोर्ट इसकी आई है सभी जानने की कोशिश करेंगे, क्या इफेक्ट इसका रहने वाला है, क्या मार्केट अभी और क्रैश होगा या बचेगा, और कहाँ तक अडानी के शेयर जो हैं गिर सकते हैं, सभी देखेंगे। लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती हैं। तो चलिए सबसे पहले तो देख लेते हैं अडानी की सभी कंपनियों पर टोटल जो कर्ज है उसको। तो देखिए जब से ये रिपोर्ट आई है तब से अब तक अडानी को तो दो दिन में ही, सिर्फ दो दिन में दो लाख सैंतीस हज़ार करोड़ का लॉस हो चुका है। और ये वर्ल्ड में जो तीसरे रिचेस्ट पर्सन थे वहाँ भी ये सातवीं पोजीशन पर आ गए हैं तुरंत से, एकदम से। इसके बाद इन्हें बहुत लॉस उठाना पड़ा है इस रिपोर्ट के आने के बाद। और देखिए जो डेप्ट है कंपनियों पर अडानी की, वो अगर हम देखें तो अडानी रिन्यूअल पर है तिरपन हज़ार छः सौ बारह करोड़ का, अडानी पावर पर अड़तालीस हज़ार सात सौ छियानवे crore, adani port and logistic पर है अड़तालीस हज़ार सात सौ बावन और चालीस हज़ार पाँच सौ आठ करोड़ है ये अदानी इंटरप्राइजेस पर। ट्रांसमिशन पर है बत्तीस हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़ का। नीचे आते हैं अदानी विलमार दो हज़ार पाँच सौ अड़सठ करोड़ का, बहुत छोटा सा कर्ज है ये तो। और अडानी गैस सिर्फ नौ सौ पचानवे करोड़ का। लेकिन अगर टोटल इसको हम देखें तो यहाँ देखिए दो लाख अट्ठाईस हज़ार एक सौ एक करोड़ की ये टोटल फिगर बैठती है। और इनकी जो टोटल इक्विटी बैठती है वो बैठती है सत्तानवे हज़ार दो सौ नवासी करोड़। अगर पूरे ग्रुप का हम डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देखें तो 2.3 गुना ये आता है। बहुत बड़ा ये एक नंबर अपने आप में दिखता है हमें। और देखिए इसी के ऊपर जो है सीएलएसए की रिपोर्ट आई है। तो रिपोर्ट में क्या कहा गया है यहाँ आप देख सकते हैं, अडानी ग्रुप के कुल डेप्ट में जो इसका कर्ज है उसमें बैंकों की जो फंडिंग है वो 40% से भी कम है। साथ ही साथ इसमें निजी बैंक जो हैं उनकी हिस्सेदारी तो 10% से भी कम है। बाकी का कर्ज जो इन्होंने लिया हुआ है वो बॉन्ड, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और विदेशी बैंकों से लिया हुआ है। तो इंडिया के जो बैंक हैं उनका ज़्यादा कर्ज इसमें है नहीं। ये जो संस्थाएं हैं हमारी, जो ये हैं बॉन्ड, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और विदेशी बैंक, इनसे इसने 60% का कर्ज लिया हुआ है। 60% का कर्ज इन्हीं संस्थानों का है इसमें। और अगर देखें भारतीय बैंकों का, तो भारतीय बैंकों ने जो कर्ज इसे दिया था उसमें कोई भी ज़्यादा इजाफा नहीं हुआ है पिछले तीन सालों में। पहले इसमें एक लाख करोड़ का कर्ज था, अब दो लाख करोड़ पहुंच गया है, लेकिन इंडियन बैंकों ने इन्हें कर्ज नहीं दिया है। देखिए 2021-22 में जो है दो लाख करोड़ का कर्ज है इनके ऊपर, और उसमें से 70 से 80 करोड़ का कर्ज ही सिर्फ बैंकों का है। ओवरऑल डेट में बैंकों का हिस्सा जो है कम हुआ है अभी, जो कि पिछली बार अगर 2015 की तुलना में देखें तो बहुत ज़्यादा था।
पिछले तीन साल में adani group ने एक लाख करोड़ का कर्जा लिया है, जिसमें से सिर्फ और सिर्फ इन्हें पंद्रह परसेंट यानी कि पंद्रह हज़ार करोड़ ही बैंकों से मिला है, बाकी सब इन्होंने बाहर से कर्ज उठाया है। निजी बैंकों का जो adani group में एक्सपोजर है वो तो बेहद ही कम है, सिर्फ दो परसेंट है ये। और जो होलसिम की एसेट्स खरीद थी उसके लिए जो इन्होंने जो जिसमें कि सीमेंट कंपनियां इन्होंने खरीदी, उसके लिए जो इन्होंने कर्ज लिया था बयालीस हज़ार करोड़ का, ये इन्हें विदेशी फंडिंग से मिला था, ना कि इंडियन बैंक से। तो इंडियन में जो है, इंडिया में जितन, अपनी जो इकोनॉमी है उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। अगर ये कुछ होता भी है तो इंडिया के बैंक सेफ हैं। और देखिए यहाँ अगर देखें तो पंद्रह सोलह में जहाँ बैंकों का हिस्सा छियासी परसेंट हुआ करता था, वहाँ दो हज़ार इक्कीस बाईस में सिर्फ ये चालीस परसेंट रह गया है घटकर। ये भी एक अच्छा साइन है इंडियन बैंकों के लिए। इसमें से अगर सरकारी कंपनियों का देखें तो सरकारी बैंकों का देखें तो पंद्रह सोलह में पचपन परसेंट था, अब जो है सिर्फ पच्चीस परसेंट रह गया है। साथ ही साथ अगर इसमें प्राइवेट बैंकों की हिस्सेदारी देखें तो इकतीस परसेंट कर्ज प्राइवेट बैंकों का था पंद्रह सोलह में, और अभी रह गया है ये आठ परसेंट। ये सी एल डी सी की इस रिपोर्ट में बताया गया है। और इसके बाद देखिए कुछ एक अच्छा पॉजिटिव साइन हमें देखने को मिल सकता है कंपनी में, और कंपनी में नहीं पूरे ग्रुप में ही हमें देखने को मिल सकता है। इससे मार्केट में, भारतीय जो शेयर मार्केट है उसमें भी हमें एक अच्छी बढ़त फिर से देखने को मिलेगी। फिलहाल अभी संकट के बादल हैं तो इसमें घबराना नहीं है, बने रहना है मार्केट में। और देखिए Hindenburg जो है इसके बारे में आपने पहले भी सुना होगा, ये जो है शॉर्ट सेलिंग करते हैं और पहले रिपोर्ट तैयार करेंगे, फिर अपनी शॉर्ट सेलिंग कर लेंगे, और फिर इनके कुछ क्लाइंट है, दस से ज़्यादा कंपनियां इनके क्लाइंट हैं, उनको ये रिपोर्ट सौंप देते हैं, वो भी शॉर्ट सेलिंग करते हैं, तो वहाँ से भी ये कमीशन कमा लेते हैं, उन्हें प्रॉफिट होता है तो। और उसके बाद ये क्या करते हैं कि रिपोर्ट को पब्लिश कर देते हैं। देखिए यहाँ आप देख सकते हैं कि ये लोग क्या करते हैं, शॉर्ट सेलिंग करेंगे और फिर उसके बाद ये रिपोर्ट पेश करते हैं। रिपोर्ट होने से पहले ही ये शॉर्ट सेलिंग कर देते हैं अपनी, इसलिए इसमें इस-, इन्हें अच्छा प्रॉफिट हो जाता है। साथ ही साथ देखिए इसमें बताया गया है क्यों ये कर पाते हैं ऐसा, तो ये लिख रहे हैं play a critical role in expose fraud, तो ये फ्रॉड को एक्सपोज करते हैं और प्रोटेक्शन करते हैं, प्रोटेक्शन देते हैं ये इन्वेस्टर्स को। इसलिए और ये खुद कहते हैं कि अगर कोई क्लीन है तो इनके ऊपर आके केस करे, इनसे एक्शन ले इनके ऊपर। इन्होंने देखिए adani group के ऊपर भी ये फ्रॉड का आरोप लगाया है कि इन्होंने मैनिपुलेट किया है अपने शेयरों को, और इन्होंने जो है अब adani को भी एक चुनौती दी है कि अगर adani को लगता है वो सीरियस हैं तो यूएस कोर्ट में आइए और इसको जो है एक्सपोज कीजिए, केस कीजिए इनके ऊपर। अगर ये जीत जाते हैं तो बहुत अच्छा है। खुलो चुनौती इन्होंने एक दी है Hindenburg ने adani को हमारे।
और देखिए अडानी के पास भी एक अपॉर्चुनिटी है बहुत ही अच्छी है। अगर कंपनी, अगर ग्रुप जो है पूरा क्लीन है तो यहाँ जाके केस करे और केस जीते तो बहुत खुशी होगी लोगों को। और अगर ये देखिए केस फाइल भी कर देते हैं तो फिर से हमारा शेयर मार्केट ऊपर की ओर दिखाई देगा, फिर से पूरा ग्रुप ऊपर की ओर जंप लगाता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि फाइल, केस फाइल करने का मतलब ज़्यादातर यही होगा कि हाँ ये क्लीन है तभी इन्होंने भी केस किया है कंपनी के ऊपर, Hindenburg के ऊपर। और अगर बाई चांस केस जीत जाते हैं, जिसके कि ज़्यादा चांस हैं, क्योंकि इंडिया में भी इनके ऊपर आरोप लगे हैं पहले भी और ये केस जीते हैं वो, तो इंडिया में जैसे केस जीते हैं ऐसे ही अगर ये इनसे भी केस जीत जाते हैं तो उसके बाद तो फिर इनको कोई रोकने वाला नहीं है। बहुत अच्छे टारगेट इन फ्यूचर इनके हमें देखने को मिलेंगे। तो adani group के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, ये केस फाइल करें और जो भी इनके एविडेंस हैं वहाँ रखें और केस को जीतें तो लोगों में भी विश्वास बढ़ेगा। इंडियन शेयर मार्केट में विदेशी निवेशकों का भी जो विश्वास है वो बढ़ेगा, विदेशी निवेशक भी बहुत ज़्यादा फिर इंडियन मार्केट में आएंगे, तो जिससे कि हमारा मार्केट फिर से ऊपर की ओर दौड़ लगाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।